राधे राधे दोस्तों। दोस्तों, अगर नवरात्रि में रात को 10 बजे ये उपाय कर लेते हैं, सात लौंग का उपाय कर लेते हैं तो पति पत्नी में हो रहा कलेश निश्चित रूप से दूर हो जाता है। पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। ये उपाय नवरात्रि में अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, अगर पति पत्नी में नित्य प्रति कलेश रहता है तो आपको करना यह है कि कलेश को दूर करने के लिए सायकाल के समय एक आटे का दीपक बनाना है, चौमुखा दीपक बना करके उसमें गाय का घी भरें और उसमें चार बत्ती लगाएं। मोली की चार बत्ती लगानी चाहिए और सात फूल डाल लौंग लेनी है। उस सात फूल डाल लौंगों को जो टूटी कटी फटी ना हो, अपने हाथ में लेकर के माता रानी के मंदिर में जाएं या अपने घर पर ही माता रानी की फोटो के सामने करें। सायकाल को इस उपाय को कर रहे हैं, उस समय उन लोगों को सीधे हाथ में लेकर के आपको नौ बार ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः इस मंत्र का जाप करके और फिर अपनी मनोकामना बोल करके लौंग माता रानी के चरणों में अर्पित करनी है और वो गाय के घी का दीपक माता रानी के सामने जला देना है। केवल इस छोटे से उपाय को करने से निश्चित रूप से पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है और पति का चूक वशीकरण होता है। दोस्तों, नवरात्रि में इस उपाय को जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को राधे राधे।